नमस्कार तूस्तों मेरे नाई मैं टोक्टर सचीन देव. आज की वीडियो में बात करेंगे वड़ेनाफिल टैबलेट के बारे में. सिलडेनाफिल टैबलेट कैसे काम करती है? टेडालाफिल कैसे काम करती है? कुछं सी बहतर है? यह सारी वीडियो आप डेस्क्रिप्शन में जाकर के चेक आउट कर सकते हैं एक सीरीज है जियो मैं सिल्डेनाफिल, टेडालाफिल, अवानाफिल और वर्डेनाफिल के उपर लेकर कर रहा हूँ डेपक्स इतन कैसे काम करती हैं सारी वी आपको जानकारी इन वीडियो में मिलेगी तो डेस्क्रिप्शन को आप चेक करते रहें वहाँ पर वीडियो आपको जरूर मिलेंगी सिल्डेनाफिल टेबलेट आई थी 1998 में व्यागरा के नाम से बड़ी फेमस थी हाना की इसका इस्तेमाल इंडिया में कम होता है भुध कम नामातर के लिए कोई जानकार है कोई वीड़ेशन मंगा कर इस्तिमाल कर दो यह तो कहता नहीं हो अदर्वाइस यह वीडेशों महीं इस्तिमाल की जाती है इंडिया में नहीं इस्तिमाल करहती लेते हैं बात करें डोसेज की तो ये व्यक्ति की उम्र वजन और बीमारी के नुसार की जाती है अगर आप मोज मस्ती के लिए ले रहे ना तो कम मातरा से शुरू करें अगर आप बीमार है कोई दिकत है तब आप 20 mg ले सकते हैं अब बात करते हैं ये टैबलेट कैसे काम करते हैं देखिए हमारी ब्लड वीजल ने पैनिस की उसमें पाए जाता है अनो बनाता है CGMP ये CGMP हमारे पैनिस में तनाव लाता है सिंपल सी बात लेकिन हमारे शरीर में एक एंजाइम पाए जाता है PDE5 ये CGMP को खतम कर देता है और जहां CGMP खतम हुआ तनाव भी खतम हो जाएगा तो हमें ऐसी टैबलेट खानी होती है कि जो PDE5 को काम करने शुरू कि या उस आप बात करते हैं कि अंतर कहा था स्ल्डेन फिल और वर्डेने फिल में देखिए अंतर कुछ नहीं है दो जकें अंतर है एक ठोगंता। तो मिल जाता है, जहांहरे में मिल रही है वह हें वर्डेना फिल आपको 2.5 mg, 5 mg, 10 mg और 20 mg में मिलती है बस इतना ही अंतर है, बाकि side effect बिल्कु सेम है सिर में दर्द हो जाएगा, चक्कर आजाएंगे, शरीर में जकड़न हो सकती है flushing की दिक्कत हो सकती है, flushing का मतलब है चहरा, नाक, कान, आपके लाल हो जाते हैं, गरम होंकर ये flushing बोलते हैं, आपने महसूस किया हो, अगर आपने ये tablet खाई हो आखों में जलन, दर्द हो सकता है, तो ये side effect बिल्कु सेम है heart के patient है, BP के patient है, आपको साब्धानी से tablet खानी होती है तो अंतर कुछ नहीं है, अंतर बस यही है, एक जर्मन कंपनी ने तयार की थी वरड़ेनाफिल सिल्डेनाफिल को टकर देने के लिए बात कर लेते हैं साब्धाने की, देखे अगर आप BP के patient हैं, heart के patient हैं तो आप इस tablet का इस्तेमाल ना करें आप alcohol का इस्तेमाल कर रहे हैं, smoking कर रहे हैं, तब इसको आप इस्तेमाल ना करें खाने के तुरंत बाद आप इसको ना ले, यह नहीं कि आपने खाना खाया तुरंत आपने खाली ऐसा ना करें यह चीज़ आपको ध्यान में रखनी हैं, लगातार इस tablet का इस्तेमाल ना करें, यह नहीं कि रोजी आप इस tablet को ले रहे हैं, अगली वीडियो में जल्दी मुलाकात होगी, अपना ध्यान के नमसकार, धन्यवाद